नमस्कार, मैं हूं Kumar Gajendra, Janpath on the spot में आपका स्वागत है। हमारे एक दूसरे social media platform podcast with Kumar Gajendra में भी आपका स्वागत है, जहां आप हमें सुन सकते हैं। बहुत बड़ी खबर, हमने कल आपको एक खबर ब्रेक करके बताई थी, आपको याद होगा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल कितना बड़ा फर्जीवाड़ा है। वो चलते फिरते फर्जीवाड़ा हैं और इस कदर शातिर हैं कि शायद ही उनके मुकाबले कोई नेता शातिर हो। दरअसल वो शातिर इसलिए हैं कि उन्होंने जो राजनीति में आने से पहले जिस तरीके के काम किए थे, जिन लोगों में काम किए थे, जिन इलाकों में काम किए थे, दरअसल उनका सारा असर अरविंद केजरीवाल के ऊपर है। और अरविंद केजरीवाल की पूरी स्ट्रेटेजी बताता है कि वो किस तरीके के शातिर लोगों में रहकर यहां तक की शातिरगिरी वो सीखे थे। यानी कि अरविंद केजरीवाल को हमने कल आपको बताया था कि अरविंद केजरीवाल अपनी जमानत के लिए, जेल से बाहर आने के लिए, ताकि उन्हें अंतरिम जमानत ही मिल जाए, किसी भी तरीके से जेल से बाहर आ जाए, इसके लिए वो जेल के अंदर बैठे-बैठे तिकड़म भिड़ा रहे थे। और तिकड़म ये थी कि अपने आप को ज्यादा से ज्यादा बीमार किया जाए और बीमार करने के बाद ज-, क-, अस्पताल जाया जाए और अस्पताल जैसे ही अस्पताल जाएंगे तो पूरे आम आदमी पार्टी हल्ला मचाएगी। हल्ला मचाने के अलावा यह खबरें लीड बनेंगी, सारी खबरें दिल्ली के लेवल से हट जाएंगी, देश के लेवल से हट जाएंगी और देश और दुनिया के अंदर केवल और केवल आम आदमी पार्टी इन्हीं खबरों को लीड बनवाएगी कि अरविंद केजरीवाल को देखिए धीमा जहर देकर किस तरीके से मारने की कोशिश की जा रही है। हालांकि इस बार अभी भी आतिशी ने यही आरोप लगाया है, लेकिन हम अभी आपको बताएंगे, आतिशी का बाद में बताएंगे, पहले ये बताएंगे कि हमने आपको बताया था कि अरविंद केजरीवाल जेल के अंदर किस तरीके से हाई ब्लड शुगर लेवल बढ़ने की बात कर रहे हैं और साथ में मीठा खा रहे हैं। यानी कि अरविंद केजरीवाल जो अपने डाइट के नाम पर, देखिए फायदा, ये आदमी कितना बड़ा शातिर है, आपने देखा नहीं होगा किसी को। पहले ये सीधा सीधा कोर्ट में ये एप्लीकेशन लगाता है कि मुझे दो टाइम घर का खाना दिया जाए। जब जज अदालत जो है ये पास कर देती है, ये ऑर्डर कर देती है कि इनको दो टाइम घर का खाना उपलब्ध कराया जाए, तो उस खाने में वो खा क्या रहा है? हाई ब्लड प्रेशर का, शुगर का मरीज।
आ, आ, अपनी जेल के सेल में मिठाइयां खा रहा है, अपने जेल के सेल में मीठी चाय Sugar से लबालब एकदम चीनी डाल के चाय पी रहा है घोट घोट के। इसके अलावा आम खा रहा है साहब, देखिए आम भी खा रहे हैं, इसके अलावा मिठाइयां खा रहा है ये अरविंद केजरीवाल। और फिर एक एप्लीकेशन मूव करवाता है, पहले एक खबर लीक कराता है कि अरविंद केजरीवाल का जो ब्लड Sugar लेवल है वो लगातार फ्लक्चुएट कर रहा है। फिर उस खबर को लीक कराने के बाद अदालत में एक पिटीशन फाइल कराई जाती है, जो आ, आ, केजरीवाल के वकील हैं विवेक जैन, उनके मार्फत कि अरविंद केजरीवाल का जो ब्लड Sugar लेवल का चेकअप है वो जेल से पहले, यानी कि जब वो शीश महल में रहते थे तो जो उनका निजी डॉक्टर है उससे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा उसकी जांच कराई जाए और रोज कंसल्ट कराया जाए, कंसल्टेशन उनकी कराई जाए उस डॉक्टर के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा। उसके इसके बारे में भी अभी हम आपको एक दूसरी वीडियो में खुलासा करेंगे कि वो आखिर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में कंसल्टेशन की बात क्यों कह रहा था। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए, एक हाई ब्लड Sugar का जो मरीज है, क्या जेल के अंदर इस तरीके का खाना खा सकता है? क्या जेल के अंदर उसी के घर के लोग उसे इस तरीके का खाना प्रोवाइड करा सकते हैं? क्या वो आम खा सकता है? क्या वो मिठाइयां खा सकता है? क्या वो भर भर के चीनी डालकर चाय पी सकता है? क्या वो आ, आलू पूरी खा सकता है? देखिए किस तरीके का आदमी है ये कि ये हर हाल में ये चाहता था कि इसका ब्लड ब्लड Sugar लेवल जो है वो हाई लेवल पे पहुंच जाए, बढ़ जाए, और इसके बाद ये आराम से पहले पहले ये आएगा अस्पताल से अस्पताल आएगा, जैसे कि सत्येंद्र जैन पूर्व में कर चुका था। सत्येंद्र जैन ने भी यही नाटक किया था, लेकिन बाद में अदालत ने उसको ठोक के मारा और आज जेल के अंदर सड़ रहा है। उसी तरीके से उसी तर्ज पे अरविंद केजरीवाल चल रहा था। हमने आपको ये खबर कल ब्रेक कर, की थी और कल हमने आपको ये बात बताई थी। लेकिन आज आज ED के वकील ने, ED के वकील जो कि जुहैब हुसैन हैं, उन्होंने बाकायदा अदालत को लिखित में दिया है। आज इनकी तारीख थी अदालत के अंदर, और आपको यह भी बता देते हैं कि आज ये अदालत के अंदर जब वकील जुहैब हुसैन ने ED के ने ये सारी इनकी पोल पट्टी खोल दी। आप मेरे पीछे देख रहे होंगे पूरा चार्ट चल रहा है इनका, डाइट चार्ट तिहाड़ जेल का। अदालत ने इनका तिहाड़ जेल का डाइट चार्ट भी मंगा लिया। इसके अलावा जो ED ने अपना जवाब दाखिल किया उसमें जिस तरीके के आरोप लगाए गए, आप मेरे पीछे चार्ट पूरा और जो वकील के जो पॉइंट्स हैं वो सारे देख रहे होंगे। इस बात से केजरीवाल इतना घबरा गया कि उसने आज ये अपनी एप्लीकेशन भी याचिका वापस ले ली और वापस लेने के बाद जब उनसे पूछा गया, अदालत ने कहा कि भाई ये वापस क्यों ले रहे हैं आप, इस पे अभी अभी और कार्रवाई होगी, तो वकील ने सीधा सीधा कहा कि हम इस याचिका को संशोधित करके, यानी कि दोबारा करेक्शन करके हम इसे दोबारा फाइल करेंगे। ये हालांकि बहाना था, अब वो दोबारा फाइल नहीं करेंगे क्योंकि केजरीवाल की ये पूरी बात अब पकड़ी गई है। देखिए कितना बड़ा झूठा, कितना बड़ा फरेब फैलाया गया था और हाई शुगर लेवल जो इनका ब्लड शुगर लेवल है उसको हाई बताकर लगातार किस तरीके की चीजें फैलाई जा रही थी और अस्पताल से फिर अंतरिम जमानत मांगी जाती और अंतरिम जमानत पहले पहले राउज एवेन्यू कोर्ट में मांगी जाती, फिर हाई कोर्ट में मांगी जाती, फिर सुप्रीम कोर्ट में जाती और सुप्रीम कोर्ट से ये पास करा लेते किसी भी तरीके से कि देखिए कितने गंभीर रूप से बीमार हैं। और वहां से ये पूरी मीटिंग, क्योंकि शीश महल के अंदर किसी का घुसना अलाउ नहीं है और शीश महल में कोई भी आदमी जा जा नहीं सकता, इसलिए वहां से बैठकर ये पूरे देश के जो एक तरीके से देखा जाए अपने लोगों से भी मिलते पिछले बैक गेट बैक डोर से, और अपने लोगों से मुलाकात करने के अलावा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से पूरे देश में अपना ये जो चुनावी कैंपेन है वो चलाते। तो ये बहुत जबरदस्त एक साजिश रच रहा था अरविंद केजरीवाल जेल के अंदर, लेकिन ये बात लीक हो गई। हमने आपको कल ही ये वीडियो आपको डाला था बनाकर। इनका जो फास्टिंग शुगर जो बताया जा रहा है एक सौ तिहत्तर, दो सौ सड़सठ तक चली गई थी और 120 नॉर्मल शुगर होता है। आप समझिए इसने अपने आप मिठाइयां खा खा कर किस तरीके से अपना शुगर लेवल बताया बढ़ा बढ़ाया। उधर सबसे बड़ी बात ये एक और समझिए कि आतिशी मार्लेनो तुरंत सामने आई और उन्होंने आज इसे अरविंद केजरीवाल को जान से मारने की साजिश करार तक दे डाला। लेकिन इसके जवाब में भारतीय जनता पार्टी के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने कहा कि अरविंद केजरीवाल तीसरे नवरात्रे पर चार अंडे खा रहे थे। ये देखिए किस तरीके का भक्त है। एक तरफ वो बताती है आलू पूरी खाना जो है वो तो आ, हमारे नवरात्रों का वो है, ये हिंदू नहीं है, हिंदुओं के दुश्मन है। मंदिर तोड़ने के, रामनवमी के दिन दो दो तीन तीन मंदिर तोड़ने का ये आदेश दे देते हैं। उधर ये बताते हैं प्रसाद खा रहा था, और लेकिन वीरेंद्र सचदेवा ने इनकी पोल खोल कर रख दी और इनको बताया कि आप प्रसाद नहीं खा रहे थे, चार चार तीसरे नवरात्र में चार अंडे खा रहा था ये आदमी। आप समझिए किस तरीके का आरोप प्रत्यारोप, और इसके अलावा जो ये सारा मामला चल रहा था वो बहुत ही गंभीर मामला था। अरविंद केजरीवाल किस तरीके की साजिश रच रहा था तिहाड़ जेल के अंदर बैठकर भी।
अब हम बताते हैं आपको सिलसिलेवार ये पूरा मामला असल में था क्या। अरविंद केजरीवाल के वकील विवेक जैन ने ईडी के वकील की दलीलों का विरोध करते हुए कहा कि जांच एजेंसी ये बयान मीडिया के लिए दे रही है। अरविंद केजरीवाल के वकील ने कहा कि उनका फास्टिंग Sugar 243 था, जो कि बहुत ज्यादा है। दिल्ली की एक अदालत ने अभी जो राउज एवेन्यू कोर्ट ने कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इन्होंने एक एप्लीकेशन लगाई थी, जो राउज एवेन्यू कोर्ट जिस पर आज सुनवाई कर रही थी, वहां पर इन्होंने आज एप्लीकेशन लगाई। इस एप्लीकेशन में, इस याचिका में नियमित डॉक्टर से सलाह करने के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की याचिका पर गुरुवार को ईडी ने अपना जवाब दाखिल किया था, जिसमें सुनवाई हो रही थी कि इनकी जो, जो कंसल्ट कराई जाए, बाहर बैठे जो डॉक्टर है उससे डेली कंसल्ट कराया जाए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा। ये गुरुवार को उस याचिका पर कोर्ट सुनवाई कर रहा था। ईडी की तरफ से पेश हुए वकील जुनैब जुहैब हुसैन ने बताया कि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का Sugar बढ़ने की वजह उनका घर का खाना है, यानी कि जो घर से जा रहा है दो टाइम, ये अपने ये इसीलिए पास कराया था इस सातिर आदमी ने कि घर का खाना दो टाइम का दिया जाए कि इनको खाने में ऐसी चीज भेजी जाएगी जिससे इनका ब्लड Sugar लेवल लगातार बढ़ता रहेगा। और जो इनको घर के खाने में इनको आ रहा था, तो Sugar बढ़ने की वजह उनका घर का खाना है। उन्हें घर से आलू पूरी, आम, मिठाई और मीठी चीजें खाने के लिए दी जा रही हैं। इसके अलावा वो तिहाड़ जेल के अंदर खूब चाय भी चीनी घोल घोल के पी रहे हैं। और ये सब मेडिकल के आधार पर, ये हम नहीं कह रहे, ये ईडी कह रहा है, ये सब मेडिकल के आधार पर जमानत दाखिल करने का आधार बनाया जा रहा है। यानी कि जमानत ये मांगने के लिए एक आधार, एक बेस तैयार कर रहे थे हाई ब्लड Sugar लेवल को बढ़ाने का। अरविंद केजरीवाल के वकील विवेक जैन ने ईडी के वकील की दलीलों का विरोध करते हुए कहा कि जांच एजेंसी यह बयान मीडिया के लिए दे रही है। अरविंद केजरीवाल के वकील ने कहा कि उनका फास्टिंग Sugar 243 था, जो कि बहुत ज्यादा है, और केजरीवाल को डॉक्टर द्वारा निर्देशित भोजन ही दिया जा रहा है। डॉक्टर कौन सा ऐसा डॉक्टर हिंदुस्तान नहीं विदेशों में बता दीजिए जो अपने मरीज को आम खाने की सलाह दे रहा है, जो अपने मरीज को मिठाइयां पेलने की मजा सलाह दे रहा है, जो अपने मरीज को चीनी घोल घोल के चाय पीने की सलाह दे रहा है। कमाल का कमाल का डॉक्टर है भाई, जिससे ये कंसल्ट करना चाहते थे हफ्ते में पांच बार, पांच बार ये कह रहे थे। तो ये जो निर्देश, जो भोजन दिया जा रहा है वो डॉक्टर की सलाह पर है। वहीं ईडी ने कोर्ट को बताया कि अरविंद केजरीवाल चीनी वाली चाय पी रहे हैं।
ये हम नहीं कह रहे, ये तो ईडी का वकील कह रहा है। ईडी का जवाब सुनने के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने अपनी याचिका वापस ले ली है। डर गए, थर-थर कांपने लगे वकील की ये बातें सुनकर के देखिए ईडी ने तो इसका आदमी का भंडा फोड़ कर दिया, अब क्या करेंगे, इस पर कहीं पनिशमेंट ना हो जाए, अदालत नाराज होकर इस पर उल्टा फैसला ना लिख दे, तो उसने ये याचिका तुरंत वापस ले ली। केजरीवाल इतनी बुरी तरीके से घबरा गए कि याचिका ही वापस ले ली। केजरीवाल के वकील ने कहा कि वह संशोधित याचिका दाखिल करेंगे। आप देखिए इसमें संशोधन क्या करना था। ईडी ने कहा कि हमने केजरीवाल के शुगर लेवल को लेकर जेल अथॉरिटी से रिपोर्ट मांगी गई थी और केजरीवाल के डाइट चार्ट को भी मांगा था। बता दें कि केजरीवाल की फास्टिंग शुगर एक सौ तिहत्तर, दो सौ सड़सठ तक गया है। क्या वह अलार्मिंग नहीं है? 120 नॉर्मल शुगर होता है। कोर्ट ने कहा, कोर्ट ने क्या कहा? कोर्ट ने कहा कि यह जेल अथॉरिटी से केजरीवाल की डाइट चार्ट मांगेंगे। राउज एवेन्यू कोर्ट से जेल अथॉरिटी से केजरीवाल का डाइट चार्ट मांगा जाएगा। राउज एवेन्यू कोर्ट में कल यानी शुक्रवार को फिर से याचिका वापस लेने के बावजूद शुक्रवार को फिर से इस मामले पर कोर्ट सुनवाई करेगा, यानी कि केजरीवाल फंसेगा। इसके अंदर ये, ये जो घाघ आदमी है ये लपेटा गया है। हमने आपको एक दिन पहले ही ये खुलासा करके बता दिया था कि केजरीवाल किस तरीके से ग्राउंड तैयार कर रहा है, साजिश रच रहा है जेल के अंदर बैठकर, और उस साजिश के अंदर आम आदमी पार्टी और उसके परिवार के लोग भी शामिल हैं और उस डॉक्टर के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए जिसका नाम बार-बार अरविंद केजरीवाल ले रहा है और जो आम जैसी चीनी जैसी चीजें खाने को अपने मरीज को कंसल्ट दे रहा है। आपको बता दें कि विशेष न्यायाधीश राकेश सयाल के समक्ष दायर अपनी याचिका में केजरीवाल ने कहा था कि उनका जो शुगर स्तर लगातार फ्लक्चुएट कर रहा है, वह अपने नियमित डॉक्टर से परामर्श करना चाहते हैं। न्यायाधीश ने ईडी को 18 अप्रैल तक अपना जवाब दाखिल करने का समय दिया था और वकील ने दलील दी थी कि जेल में ऐसे रोगियों के लिए आवश्यक सुविधाएँ हैं तथा वहां उनका चिकित्सा परीक्षण भी लगातार किया जाता है जेल के अंदर। लेकिन साहब तो अब आम आदमी है नहीं भैया, वो टोपी तो दिखावे के लिए लगाते थे, ये तो बड़े खास है, वीवीआईपी है, इन्हें हर चीज वीवीआईपी स्तर में चाहिए। ये वही आदमी है, लाल बत्ती नहीं लेंगे, वीवीआईपी कल्चर नहीं लेंगे, कहीं पर हम तो दो कमरे का फ्लैट दे दो, ये तो दस-दस एसी लगा के शीला दीक्षित रहती है, इसको तो निकालना चाहिए, इसे जेल में डालना चाहिए। अब इनके, इनके शीश महल में 200 एसी लग रहे हैं, पूरा शीश महल एयर कंडीशन है।
और पांच लाख का कबोर्ड है जिसपे बैठ के सुबह सुबह साहब फ्रेश होते थे। अब ये वहां पर स्टील की जो लोहे की कबोर्ड है उस पर फ्रेश हो रहे होंगे। आप सोचिए कितना कितना फरेबी आदमी है। केजरीवाल के वकील अपने मुवक्किल की ओर से कहा कि यदि मैं अपने स्वास्थ्य की देखभाल कर रहा हूं तो ईडी उसका विरोध क्यों कर रही है। अदालत ने सोमवार को कथित आबकारी नीति घोटाले से जुड़े धन शोधन मामले में केजरीवाल की न्यायिक हिरासत 23 अप्रैल तक के लिए बढ़ा दी है। ईडी ने अपने आम आदमी पार्टी के नेता केजरीवाल पर आबकारी नीति के निर्माण और कार्यान्वयन से लेकर दिल्ली शराब दिल्ली शराब घोटाले में शामिल रहने का पूरी साजिश करने का आरोप लगाया था। उधर आतिशी मार्लेनो ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर ईडी पर अरविंद केजरीवाल की हत्या करने की साजिश का आरोप लगा दिया। लेकिन पलट के भारतीय जनता पार्टी के वीरेंद्र सचदेवा जो अध्यक्ष हैं दिल्ली प्रदेश के, उन्होंने कहा कि अरविंद केजरीवाल आलू पूरी खाने की जो बात कर रहे हैं, जो तीसरा नवरात्रा था जिसमें वैष्णव बहुत बहुत ज्यादा, आप समझिए कि हिंदू धर्म के लिए बहुत बड़ी बात होती है, उसमें अरविंद केजरीवाल तीसरे नवरात्रे में चार चार अंडे खा रहे थे। ये बहुत बड़ी बात हो गई है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अरविंद केजरीवाल की अदालत के सामने पोल खुल गई खुल गई है कि किस तरीके से वो सारी अपने आप को बीमार साबित करके सत्येंद्र जैन की तर्ज पर अंतरिम जमानत या जमानत लेकर जेल से बाहर आने की साजिश रच रहे थे। कल हो सकता है कि कोर्ट अरविंद केजरीवाल पर कोई पेनल्टी भी लगा दे। बहुत बड़ी बात है, ऐसे साजिश करता इस तरीके के राजनेता को जरूर पकड़ा जाना चाहिए और अरविंद केजरीवाल पर बड़ा इस पर कोई या तो अलग से केस दर्ज किया जाना चाहिए या पेनल्टी लगाई जानी चाहिए। अरविंद केजरीवाल की इस जांच करने के लिए सीबीआई को बीच में लाना चाहिए ताकि ऐसे झूठे साजिश करता नेता की साजिश का खुलासा हो सके कि वो आखिर कर क्या रहा है। इसके अलावा उनके घर का खाना भी बंद किया जाना चाहिए और चाहिए कि डॉक्टर जो तिहाड़ जेल के अंदर है उसी से इनका इलाज कराया जाना चाहिए, क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि अरविंद केजरीवाल कोई बहुत विशेष आदमी नहीं है और ये खुद ही कहते थे बार-बार कि ये एक आम आदमी है तो आम आदमी को विशेष दर्जा आखिर क्यों? बड़ा सवाल है कि आम आदमी को विशेष दर्जा क्यों? बहरहाल अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर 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 लिखें, इससे हमें बहुत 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 ऊर्जा मिलती है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें। इसके अलावा अगर आप हमें आर्थिक रूप से मदद करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के स्कैनर क्यूआर कोड को स्कैन करके भी और या फिर हमारे सुपर thanks के बटन को दबाकर हमें आर्थिक रूप से मदद भी कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।